Hello everyone, welcome back to my channel, another day another vlog. और मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और खुश हूँ, और अल्लाह आप सबको भी खुश रखे, आबाद रखे अपनी ज़िंदगी में। मेन ये है ना, मैं आप लोगों से एक चीज़ बताऊँ आप लोगों को कि हमें मुतमईन होना चाहिए, हमें सेटिस्फाइड होना चाहिए। और दुनिया में सबसे खुश इंसान तो वही है ना जो कि अपनी ज़िंदगी से सेटिस्फाइड है। आपको हर चीज़ पे अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। और मैं अभी आ गई हूँ जी किचन में। अच्छा, आज पता क्या है, मेरे पास ना एक कद्दू पड़ा हुआ है और मेरा दिल है कि मैं आज कद्दू गोश्त बनाऊँ। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों के साथ ना एक चनों का सलाद है जो कि टर्की स्टाइल में है, आप उसको अरेबिक स्टाइल भी कह सकते हैं, बहुत अच्छा है। और मैं सोच रही हूँ दो तीन दिन से ना, मतलब मेरे बिल्कुल नहीं हो रहा कि अच्छा मैं यूट्यूब के लिए कोई वीडियो बनाऊँ या इस तरह करके। तो जो वीडियोस आप देख रहे थे ना वो एक दो तीन दिन के क्लिप्स थे जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए थे। लेकिन कोशिश करती हूँ कि कुछ अच्छा सा आप लोगों के लिए लेके आऊँ, और अगर नहीं कुछ अच्छा बना सकती तो फिर अपलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। और मौसम अच्छा है, आज का मौसम बहुत अच्छा था, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड नहीं थी। और उम्मीद करती हूँ कि आगे भी ये वीकेंड अच्छा होगा। अगर ना वेदर अच्छा हो वीकेंड पर, फिर बंदा बाहर भी जा सकता है, बच्चे भी बाहर जा सकते हैं। तो ये सारा हो रहा होता है लाइफ में, मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही होती हूँ। और ये देखिए, मैंने गोश्त भिगो के रखा हुआ था, मैं कद्दू गोश्त जैसे कि मैंने आपको बताया कि बनाऊंगी। और एज सच रेसिपी कोई इतनी ख़ास नहीं है, आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी, कोशिश होगी मेरी।
सुबह हमज़ा को ना स्कूल ड्रॉप करने के बाद मैं आ गई जी ग्रॉसरी। और ये रास्ता तो शुरू शुरू के मेरे जो सब्सक्राइबर हैं उनको तो अच्छे तरीके से याद होगा, क्योंकि मैंने इसी एरिया में ना घर लिया और इसी वजह से लिए कि ये जो एरिया है बहुत अच्छा है। मतलब यहाँ पे ना सारी ग्रॉसरीज़ हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, वैसे अगर आपको कोई देसी चीज़ चाहिए हो तो वो सारी यहाँ पे अवेलेबल होती हैं। और ट्रेन स्टेशन भी है, बस भी है, तो हर चीज़ ना, डॉक्टर और जो भी आपके यहाँ के इस स्ट्रीट में है, इवन अर्जेंट केयर भी है। तो जब बंदा एक एरिया में रहता है ना तो बस उस एरिया की आदत हो जाती है। तो हमारा भी यही है हाल कि हमें यहाँ पे रहने की आदत हो गई है, और यहाँ पे क्योंकि सब ज़रूरतें जो हैं वो पास ही हैं तो फिर वो भी अच्छा लगता है। और मोस्ट ऑफ़ द पीपल अगर आप यहाँ पे कहें ना तो बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस साल से रह रहे हैं। और इवन न्यूयॉर्क में भी आप कहते हैं ना कि लाहौर में ऐसा होता है कि जो पुराने लाहौर में रहता है तो वो फिर बहरिया टाउन जाके नहीं रह सकता। यहाँ पे भी यही सिचुएशन है कि जो लोग इस एरिया में रहते हैं ना वो लोग फिर कहीं और जाके बिल्कुल एडजस्ट नहीं कर पाते। अगर करते कर पाते भी हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो जैसे कि मैं आपको कह रही थी कि प्रीमियम में ना इतनी ज़्यादा चीज़ें अवेलेबल नहीं होती। अब जो नूडल्स बच्चों ने मुझे कही थी, जो फ्लेवर कहा था वो यहाँ पे नहीं था।
तो फिर मैंने सोचा कि चलो यहाँ से अब वॉक करते हैं और हम लोग जाते हैं जी मन्नान। और मैं ये मस्जिद के पास से गुजर रही थी, देखें ये कितनी बड़ी माशाल्लाह से मस्जिद है। और ये मस्जिद ना पाँच वक्त नमाज जब यहाँ पे होती है और पूरी भरी हुई होती है, बहुत अच्छा लगता है। इवन अगर आप कभी मगरिब या इशा के टाइम पे आए ना तो इतने लोग होते हैं कि क्या मैं बताऊँ। तो फिर मैं आ गई थी जी मन्नान और यहाँ से जो जो चीज़ें मुझे चाहिए थी वो मिल गई थी। और आपको पता है कि यहाँ पे प्राइसेस भी प्रीमियम से बहुत अच्छी होती हैं। और आज मीना देखें जी, बच्चे नीचे बैठ के ना गेम्स खेल रहे थे एक दूसरे के साथ और मीना देखिए ऊपर आज इसने अपना स्पॉट बनाया हुआ था और जब उसको पता चला ना कि मैं उसकी वीडियो बना रही हूँ तो फिर वहाँ से मूव होना शुरू हो गई। उसको पता चल गया था कि मैं उसकी वीडियो बना रही हूँ ना, तो बस वो भी बच्चों के साथ ही होती है। मैं बना रही हूँ यहाँ पे आ, कद्दू गोश्त। कद्दू बहुत अच्छा था। मैंने पहले क्या किया जी, गोश्त के अंदर सब कुछ डाल दिया है और सब कुछ मीन्स के अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर, हरी मिर्चें, अच्छा red chilli powder, turmeric powder, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, करी पाउडर, नमक और वो डाल के मैंने फिर इसको क्या किया था कि मैंने तकरीबन दस मिनट के लिए ना इसको सीटी लगा दी थी। और अब देखें पानी में ज़्यादा नहीं डालती क्योंकि फिर अगर गोश्त ज़्यादा गल जाए ना तो वो जो पानी होता है फिर वो उसका प्रॉब्लम हो जाता है। तो सिर्फ़ एक कप मैंने पानी डाला था और ऑलरेडी क्योंकि मीट को मैंने वॉश किया था तो देखें, और फिर मैंने इसके अंदर कद्दू डाल दिया था और पानी डाल दिया था और पाँच सीटियाँ दी होंगी और कद्दू माशाल्लाह से ना बहुत अच्छा गल गया था और बहुत मज़े का कद्दू गोश्त था। मेरी ना कभी मुझे याद आता है कि मेरी एक दोस्त थी तो जब भी वो लोग जल्दी से आया करते थे तो मेरे घर में आया करते थे ना तो उनकी यही फरमाइश होती थी कि तुम ना जल्दी से हमें कद्दू गोश्त बना दो और वाकई आज बहुत मज़े का था। एक और चीज़ जो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वो है जी सैलेड और ये अरेबिक कह लें या तुर्की स्टाइल का सैलेड है। इसमें थोड़ी सी चीज़ें मैंने ख़ुद अंदर डाली हैं क्योंकि उनकी वो कुछ चीज़ें जो होती हैं वो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती तो इस वजह से ना। तो मैंने एक बेल पेपर ली है, एक खीरा लिया है, एक प्याज है, लेमन है और साथ में हरी मिर्चें हैं, दो कैन चने हैं और ये पल्प है इमली का ना मेरे पास पड़ा हुआ है। तो आज मेरा डिनर में बिल्कुल मूड नहीं कर रहा था कि मैं कोई चीज़ खाऊं, हालांकि खाना तो बना हुआ था लेकिन मेरा दिल कर रहा था कि बस ना मैं सैलड खाऊं और कोई चीज़ ना खाऊं। और हम क्या करेंगे यहाँ पे जी, पहले सब्जियों को हम लोग काट लेते हैं अच्छे तरीके से और फिर इसके बाद हम लोग बाकी चीज़ें प्रेपरेशन करेंगी। अच्छा ये सैलड ना मैंने एक वीडियो देखी थी उसमें था, तो मैं क्योंकि सैलड खाने के बाद आप लोगों के साथ शेयर करूँ कि इसका टेस्ट जस्ट रेगुलर था, जैसे कहते हैं ना कि एक आम सा था। हालांकि देखने में इतना टेम्पटिंग था कि बहुत अच्छा लग रहा था, लग रहा था कि पता नहीं ये जो है ना सैलड कितने मज़े का होता होगा, लेकिन इसमें कोई ऐसा ऐसी ख़ास बात नहीं थी। लेकिन फिर भी अगर आप कहते हैं ना कि आपको एक अलहदा किस्म का सैलड खाना है या फिर अगर आपके घर में दावत है आपको बनाना है, तो फिर मैं यहाँ पे ना मैंने रफली प्याज काटे हैं। आपने क्या करना है, मेरा जो नाइफ़ है ना असल में इसका एक मसला है, इसका मसला ये है कि ये बहुत ज़्यादा शार्प नहीं है तो मुझे काटने में थोड़ी सी मुश्किल हो रही थी।
तो अगर आपके पास शार्प नाइफ़ है तो आपने ना फिर प्याज और ये जो बेल पेपर है इसको पतला पतला ना काट लेना है, और अगर आप पतला पतला काटेंगे तो वो I think अच्छा लगेगा। मैंने क्या किया था कि मैंने रफली ना इसको मोटा मोटा काट लिया था, तो शायद इस वजह से भी फिर वो जो प्याज का एक टेस्ट आ रहा था ना वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। आ, आगे आपकी मर्ज़ी है, इसलिए मैंने आपको पहले बता दिया कि बनाने से पहले फिर आप बाद में डिसअपॉइंट ना होइएगा। लेकिन फिर भी एक, एक नई डिश है, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैंने यहाँ पे दो कैन चने के लिए हैं, छोटे वाले हैं, अगर बड़ा वाला है तो फिर एक ही इनफ होता है ना। तो इसको हम लोग अच्छे तरीके से धो लेंगे क्योंकि इसके अंदर ना सॉल्ट होता है और इसका जो पानी होता है तो मुझे फिर उसका टेस्ट बड़ा अजीब सा लगता है। तो मैं क्या करती हूँ कि जो गर्म पानी होता है ना फिर उसके साथ मैं इसको वॉश कर लेती हूँ। अगर आपके पास कैन वाले चने नहीं हैं तो जो रेगुलर चने होते हैं, जस्ट आपने काबुली चने ना रात को भिगो दीजिएगा और उनको आपने गला लेना है। और थोड़ा सा मैंने ऑलिव ऑयल लिया, इसके अंदर अब हमने चने डाल दिए हैं, ठीक है। और चने डालने के बाद हमने क्या करना है, इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देना है, ठीक है। और नमक डालने के बाद हमने इसके अंदर पेपरिका पाउडर डालना है। अच्छा, चिली पाउडर नहीं डाला, बहुत स्पाइसी होता है ना इस वजह से, तो पेपरिका पाउडर इसके अंदर मैंने डाला है। और हमने थोड़ा सा जो है ना वो ज़ीरा पाउडर हमने ऐड कर देना है और कोई मसाला इसके अंदर ऐड नहीं करना। अगर आप चाहें तो फिर आप थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल दीजिएगा, लेकिन अगर हम चाट मसाला डालेंगे तो फिर इसका टेस्ट ना चाट वाला हो जाएगा, इस वजह से मैंने फिर चाट मसाला नहीं ऐड किया था। इन चनों को हमने थोड़ी देर के लिए भूनना है और भूनने के बाद हमने बस क्या करना है जी, इनको ना हमने अलहदा से बाउल में निकाल लेना है। तो आज वैसे ना मेरा बिल्कुल मूड नहीं हो रहा था कि मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊं, बल्कि अब आप ये कहें कि यूट्यूब से मेरा दिल ना थोड़ा सा उठता जा रहा है और बिल्कुल बिल्कुल मूड नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि चलो इतनी मेहनत की है इतने साल तो मैं बना लेती हूँ। प्याज जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने आपको कहा था कि आपने पतले पतले काटने हैं, मैंने यहाँ पे मोटे मोटे काटे हैं, सॉरी फॉर that. और हमने बस वो फ्राई कर लेनी है, बेल पेपर डाल जी बेबी। सो हमने इसके अंदर खीरा डाल दिया और वो जो प्याज और बेल पेपर फ्राई की हुई थी और ऊपर से लेमन निचोड़ देना है और बस ये हमने इसको मिक्स कर देना है और हमारा ये सैलड यम्मी सा तैयार हो गया है। बाद में मैंने इसके ऊपर ना इमली का जो पानी था वो निचोड़ दिया था। और वैसे इमली का पानी ज़रूरी नहीं है, लेकिन हम देसी है ना, हमें अच्छा लगता है, कोई भी चाट हो या इस किस्म की सैलड वगैरह हो तो उसमें अच्छा होता है। इमली का गूदा कह लें आप या इमली का पानी कह लें, वो आपने ऐड करना है। तो इसको हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया और बस हमारा सैलड, मेरे पास धनिया नहीं था, अगर धनिया हो तो डाल दें, बेजल है आपके पास वो डाल दें, पार्सले है वो डाल दें, मेरे पास नहीं था तो इस वजह से फिर मैंने नहीं डाला। तो आप लोगों ने अपनी दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखना है और लाइक और सब्सक्राइब करना है। आपने यहाँ तक मेरी वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं कोशिश करूँगी कि आप लोगों के लिए वीडियोस लेके आऊँ, लेकिन ना बस मसरूफियत इतनी होती है और बस दिल भी नहीं करता। सो अल्लाह हाफिज़ और फ़ी अमान।